तो यार आज gaming smartphones की बात करेंगे तो अगर आपका बज़र थरी फाफ सब से पहले हैं आपको इतनी बात कहा दो हर एक बनदे का बज़र जो थरी चुट नहीं होता लेकिन अगर आपका बज़र 35,000 है तो बहुत जादा सही बज़र है आपका इस प्राइज रेंज में आपको बहुत दगड़े स्मार्फोन मिल जाएंगे जिन पे आप गेमिक नामनी एजली कर सब्सक्राइब वह भी हाई ग्राफिक पे तो यार वीडियो के साथ बने रहे ना इसके उपड़ मत करना स्टार्ट करता है वीडियो लेकिन वीडियो स्टार्ट करने से पहले यार मेरा इंट्रो तो है लो मेरा नहा में रॉपिन प्र प्रॉपिन ऑच्टा वैक्ट अच्टी अंबॉक्सिंग आपका बहुत बास हो आगे तो यार मेरे स्मार्ट फून की बाद करूं सबसे पहले आपको एक डूल डिस्प्ले देखने को मिल जा दिया ठीक है उसके साथ साथ आपको आई पी शिक्स्टी एटर रेटिंग देखने को मिल जाते है वाटर एंड डस्ट रिजिस्टेंड अगर पानी वगारा गिर भी जाता है ये ख अगर आप कोई भी मुल्डी डास्किंग करना चाहते है अपने स्मार्ट फून पर तो भी आप कर सकोगे आपको कोई भी प्रावलम नहीं आने वाली फून बहुत तगड़ा है ठीक है एक आपको पावफुल स्मार्ट फून देखने को मिल जाता है तो भी अगर आपने जा सब्सक्राइब करने को मिल जाता है जो कि तगड़ा पर सैसर है अगर आपने गीमिंग भी करनी है आपके लिए अपको डिस्प्ले देखने को मिलती है यह चीज़ आप दियान में रखना है स्टोरेज की बात करूं आपको सिक्स्टी भी रम मिल जाते है प्लस बैटरी की ब नॉर्मली एंड इजली देखने को मिल जागा तो भी अगर आपने अभी तक नहीं चावड़ किया था एल्जी जी एट एक्स को तो भी मैं आपको दिल से रिकुमेंड करना चाता हूं बिकर्स फून पूरा लोड़िड मिल जाता है चाहे वो कैमरा चाहे वो प्रसेसर है च चाहे वो डिजाइन है मतलब चारो ही चीज़ों आपको पॉर्फेक्ट देखने को मिल जाते है एक पर इसको चावड़ करने अगर आपका बज़ेट 30,000 है जा अगर आपका बज़ेट 35,000 है आगे बात करते है नबर 4 की बात करी है नबर 4 पर मैंने रखा IQ 3 को अगर इस स्म स्मार्टफून देखने को मिल जाते है इसकी हासा की बात कर आपको इसका तगड़ा प्रसाइसर इसकी खाँज करता है तो अगर आपने जानाए iq3 कि अब जा सकते हैं आपको पूरशय साथ डिस्प्लेय अच्छा दिखने को मिल जाता है अगर आपने गेमिंग करने यह प्लस भैई अगर आपने कैमरे गेमे के रिलेटल आपने को स्मार्टफून लेना है तब भी आप इस स्मार्टफून की और जा सकते हो बड़िया इत 4-inch Super Amulet Display मिल जाते है प्रसाइसर की बातों को Snapdragon 865 देखने को मिल जाता है Storage की बात करूं आपको तीन वेड में देखने को मिलेगा 6GB, 8GB, 12GB जो भी आप लेना चाहते हैं आप ले सकते हैं प्लस आपको 128GB Storage प्लस 256GB Storage में देखने को मिल जाता है प्लस ठीक्षा के बात करूं आपको 6400 डामच की बैटरी मिल जाते हैं प्लस 55W का Direction दिर कामरे की बात करूं अपको और कामरा मिल जाता 48MP 3MP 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 2MP 2MP सेलफी की बात करूं आपको 16MP सेलफी को मिल जाते हैं मेंन स्पेसिफिकेशिम आपको बता दिया IQ 3 के, अभी बात करते हैं, अगर आपको एक गेमिंग के लिए स्मार्टफों चाहिए, तब आपके लिए perfect deal हो सकता है, आप जा सकते हो IQ 3 के और, अगर आपको एक नियुक के रिलेटेट स्मार्टफों चाहिए, तो बहुत कुछ तर 3 पर मैंने रखा Realme X50 Pro सबसे पहले मैं आपको बताना जाता हूं कि आपको 5G स्मार्ट फून देखने को मिल जाता है प्लस आपको एक फ्लैक्शिप प्रसाइसर देखने को मिलेगा इसका कैमरा बहुत तगड़ा मिल जाता है उसके साथ साथ आपको प्रसाइसर भी तगड़ा ठीक है इसका जो कलर जाते डिजाइन आते हैं वह आपको एक नॉर्मल टच देखने को मिलेगा लाइक रियल्मी के फून अगर आप लोगे ना यार 30,000 के या अगर आप 15,000 के लोगे 20,000 के 25,000 के ना उसके साथ ही आपको सेम डिजाइन देखने को मिलेगा ज्यादा फरक व रखा और कोई भी प्राब्लम फोन में नहीं है वैसे अकॉर्डिन तो स्पैसिफिकेशन देखा जाए यह स्मार्टफोन भी पूरा लोड़े मिल जाता भी डिस्प्ले की बातों को 6.44 इंच सुपर एमलेड डिस्प्ले मिल जाता है प्रोसाइसर की बातों को थोड़ा सा कम है अगर आपने उसके रहो जाना आप जाए सब्सक्राइब को तूफिश्टी सिवी स्टोरेग देखने को मिल जाते है बैटरी की बात करूं आपको फोटाइट वोड़का फास्टार कैमरे की बात करूं आपको कॉर्ड कामरा मिल जाएगा सिक्स्टीफोर मे प्लस एट मेगा पिक्सल प्राइज की बात करूं आपको 47,000 ट्रिपल नान के बजल में रियल्मी एक्स्टी प्रो देखने को मिल जाता है तो यह मैंन स्पेसिफिकेशन में आपको बता यह रियल्मी एक्स्टी प्रो के भी तो भई अगर आपने स्मार्टफोन के और जाना आपको सेम देखने को मिलेगा जो की सच में एक मानस प्रो जाता है कोई बंदा यार 35,000 प्या खर्च करता ना तो उसको एक डिजान भी डिफ्रेंट जाईए ठीक है अभी आगे बात करते है नबर टू की बात करूं या नबर टू पर मैंने रख़्ा मैंने रख्खा एम मै आपको एट के वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हैं जो की सच में प्लस पॉइंट आ जाता मानस पॉइंट की भी सीदी बात करता हूं कि आपको फ्रेंट कैमरे में फोर की ऑप्शन तक भी नहीं देखने को बिलता है ठीक है इसका डिस्प्ले बहुत सही है आपको IPS LCD देख है एंड इसके जो कलर्स है वो बहुत सही देखने को मिल जाते है पैसा वसूल फून है भी अगर आपने अभी तक नहीं जैगट किया था माइट एंट को तो आपको बहुत पसंद आने वाला है ठीक है तो इसके में स्पेसिफिकेशन की बात का लेता है तो डिस्प्ले की ब बात करूं यह दो वेड़ में देखने को मिलता है 6GB RAM एंड 8GB RAM प्लस आपको 128GB storage देखने को मिल जाते है बैटरी की बात करूं आपको 5000 डामेंज की बैटरी मिल जाते है प्लस आपको 33 वोड का फार्चार्जर मिल जाता है कैमरे की बात करूं आपको 64 MP3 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 MP की बातों को 20 में आपको सेल्फी देखने को मिल जाती है तो यह मेंन स्पेसिफिकेशन में आपको MI10T के भी बता दिये यह स्मार्ट फून भी आपको पूरा लोड़ेड़ मिल जाता है अगर आपने स्मार्ट फून क्या हो जाना है आप जा सकते हो ठीका इसके कलर हो गया इ सीदी बात करता है नबर वान की बात करूई है नबर वान पर मैंने रखा है सामसंग गलक्सी S20 FE तो सबसे पहले मैं आपको बता दो इसका बजट जो है वो 40,000 देखने को मिल देगा लेकिन सामसंग का भी नया फून लाँच हो गया इसका प्राइज अभी कम होने ही वाला ह पक्का होगा शोरूम है 100% शोरूम यार इसका प्राइज आपको 5000 ड्रॉप ही देखने को मिलेगा तो भाई अगर आपका बजट अंडर 35,000 है थूड़ा सा वेड कर लो अगर आपने स्मार्टफून के और जाना है आप जा सकता आपको एक सैमसंग की और से स्मार्टफून म कर जाता विकर्ज सैमसंग का जो प्राइवेसी सिस्टम होता है अगर आप कोई भी मतलब अगर आप कोई भी एप्लिकेशन का इंस्टॉल करते हैं आप सेफली उसको यूज कर सकते हो ठीक है अपनी फूटोज होगी डॉक्पमेंट होगे उसको प्राइवेसी में रख सकते एंड इसका कैमरा बहुत अत्ता घड़ा है अगर आपने सिनेमेटी फ्यूट करना अगर आपने व्लॉगिंग के लिए स्मार्ट फून लेना उसके साथ अगर अपने रील्स बनानी है टिक टॉक बनानी है ज्यादा पंगिये लेने के शुकीन हो तो भी आपके लिए ये फ अगर आपको एक स्मार्ट फून चाहिए तब भी आपके लिए पॉर्फेक्ट डील हो सकता है स्टोरेज की बात करूं आपको एट जीबी मिल जाते है प्लस आपको वान टीबी तक बैंटरी की बात करूं आपको फूर्ट वालेस चार्जिंग भी स्पोर्ट करता है उसके स्मार्ट फून रिवर्स चार्जिंग भी स्पोर्ट करता है कैमरे की बात करो उपको ट्रिपल कैमरा मिल जाता है 12 अपक्छल प्लस फ्लेम अपक्छल प्लस 12 अपक्सल इस पर आप 8K वीडियो र्कॉर्डिंग कर सकते हो सेल्फी की बात करूं आपको 32 में आपक्छल किसी और के और जाने की जुरूरत ही नहीं है यार आपको पूरा लोड़ेड देखने को मैल जाता है नमबो वान फून तो यार अभी मैंने आपको टॉव फाइब स्मार्टफोन बता दिया जो कि आप अंदा थरीफाउसाद नॉर्मलें इजली ले सकते हो तो यार अभी यार मेरी वीडियो यही पर वुथा खत्म अगर आपको मेरी वीडियो को लाइक करदेगा ना कंट करदेगा दोस्तों को पह दीदिना उनको भी गयाता नहीं चाहिवरगो का थिए लिग को आपको डिसक्र